हेलो दोस्तों, मैं अंजलि स्वागत करती हूं आपका class time यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने Rajasthan librarian grade third syllabus 2022 जारी कर दिया है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने 7 जून 2022 को सिलेबस और Exam Pattern जारी कर दिया है। इस वीडियो सेशन में मैं आपको बताने वाली हूँ Librarian 3rd Grade भर्ती का नया सिलेबस क्या है, Exam Pattern क्या रहने वाला है, Exam Date क्या है और ऑनलाइन आवेदन की लास्ट डेट क्या है। Librarian ग्रेड 3rd भर्ती की ऑनलाइन आवेदन की स्टार्टिंग डेट दोस्तों 26 मई 2022 थी। 26 मई 2022 से ये फॉर्म स्टार्ट हो गए थे और जो इसकी लास्ट डेट है वो 24 जून 2022 है। दोस्तों, आप 24 जून 2022 तक इसके फॉर्म भर सकते हैं। Rajasthan librarian ग्रेड 3rd भर्ती का आयोजन 460 पदों के लिए किया जा रहा है। टोटल ये जो वैकेंसी है वो 460 पदों के लिए की जा रही है। तो अगर आप योग्य हैं तो फॉर्म जरूर भरें। दोस्तों, डिटेल में हम बात करेंगे इसके सिलेबस की और Exam Pattern की, तो बने रहे वीडियो के एंड तक। और अगर आपको Librarian ग्रेड 3rd की डिटेल में जानकारी चाहिए, यानी कि इसमें योग्यता क्या है, आयु सीमा, सैलरी क्या रहने वाली है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है, वहां लिंक पर आप क्लिक करके Librarian ग्रेड 3rd की संपूर्ण डिटेल में जानकारी देख सकते हैं। और अगर आप योग्य हैं, फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हैं और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड द्वारा Librarian grade 3rd direct recruitment 2022 की एग्जाम स्कीम यहाँ पे दे रखी है। तो देखिए इसका Exam Pattern क्या रहने वाला है। तो इसमें क्वेश्चन पेपर क्या कितने रहने वाले हैं, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने रहने वाले हैं, कितने मार्क्स रहने वाले हैं, क्या टाइमिंग रहने वाला है और टोटल मार्क्स कितने रहने वाले हैं, ये सभी हम देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपका सबसे पहले पेपर फर्स्ट रहेगा और पेपर सेकंड रहेगा। इसमें आपके दो पेपर रहेंगे। पेपर फर्स्ट में आपका आएगा जीके। तो देखिए जीके में क्या क्या आपके इसमें रहने वाले हैं, geographical, historical, cultural and general knowledge of Rajasthan आपका रहेगा। इसके अलावा आपका current affair of Rajasthan, Rajasthan की करंट अफेयर आपसे पूछी जाएगी। इसके अलावा general knowledge of world and India, India और वर्ल्ड के आपको इसमें जीके पूछी जाएगी। इसके अलावा एजुकेशनल साइकोलॉजी आपको इसमें पूछी जाएगी, मनोविज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। कितने क्वेश्चन रहेंगे दो, दोस्तों टोटल इसमें 100 क्वेश्चन आपके रहने वाले हैं और कितने मार्क्स के रहने वाले हैं 200। और इसमें आपको टाइमिंग क्या रहेगा, 2 आवर्स का आपका इसमें टाइमिंग मिलेगा। और टोटल मार्क्स क्या रहने वाले हैं 400। सेकंड पेपर में देखिए आपका पुस्तकालय विज्ञान से संबंधित आपके इसमें प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें क्या रहने वाला है आपका knowledge of organisation, informative processing and retrieval. इसके टोटल क्वेश्चन कितने आएंगे आपके 100 क्वेश्चन आएंगे। कितने मार्क्स के रहने वाले हैं 200 मार्क्स के रहने वाले हैं। इसके अलावा इसमें आपको टाइमिंग मिलने वाला है 2 घंटे का। दोस्तों दोनों को जो मिला के इसकी टोटल मार्क्स है वो कितने रहने वाले हैं 400 मार्क्स का आपका ये पेपर होगा। और दोनों ही पेपर आपके कितने कितने क्वेश्चन आएंगे, 100-100 क्वेश्चन आएंगे और कितने कितने मार्क्स के होंगे ये 200 मार्क्स के आपके दोनों क्वेश्चन पेपर रहने वाले हैं।
इसके अलावा दोस्तों इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी आपकी वन थर्ड। अगर आप एक उत्तर गलत करते हैं तो आपका वन थर्ड मार्क्स रिडक्ट हो जाएगा। इसके अलावा आपको इसमें एग्जाम में पास होने के लिए मिनिमम फोर्टी परसेंट लाने होंगे और जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं उनको इसमें फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन मिलेगा। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं इसके सिलेबस की। देखिए पेपर फर्स्ट का आपका जो सिलेबस है वो क्या रहने वाला है। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट है आपका geographical, historical, cultural and general knowledge of Rajasthan आपका रहेगा टॉपिक जीके में, जीके आएगा आपका फर्स्ट पेपर इसमें। नेक्स्ट आपका रहेगा current affair of Rajasthan, current affair आप, आपका आएगा राजस्थान का। इसके अलावा general knowledge of world and India, India की और वर्ल्ड की आपकी इसमें जनरल नॉलेज पूछी जाएगी। इसके अलावा एजुकेशनल साइकोलॉजी से संबंधित आपके इसमें प्रश्न होंगे। ये देखिए दोस्तों सेकंड पेपर में आपसे यूनिवर्स ऑफ नॉलेज, मतलब कि आपको यूनिवर्स की नॉलेज से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा structure and attributes modes of formation of subjects, यानी कि संरचना और गुण विषयों के निर्माण के तरीके से आपसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा डिफरेंट टाइप ऑफ सब्जेक्ट, मतलब विभिन्न प्रकार के सब्जेक्ट से, जैसे कि universe of subject as mapped in different scheme of classification, विभिन्न विषयों का वर्गीकरण पूछा जाएगा आपसे। योजनाओं में मैप किए गए विषयों से संबंधित प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। इसके अलावा B bio bibliographic description, catalogue purpose, structure and types, physical forms including O P C, O P A C, filing rules, normative principles of cataloguing, overview of principles of practice in documents description, current trend in standardization, description and exchange standard course cataloguing. दोस्तों इसके अलावा आपसे ग्रंथ सूची विवरण, कैटलॉग उद्देश्य, संरचना और प्रकार, आपके बिलिंग नियमों सहित भौतिक रूप, कैटलॉगिंग के सामान्य सिद्धांत से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा देखिए यहाँ पर method of knowledge organisation, general knowledge of world and India, general theory of library classification, normative principles of classification and their applications, species, species of library classification, standard scheme of classification and their features, C C E, E D C, U D C, nation, need, function, characteristics, design and development of scheme library classification, standard sub division index, trends in library classification. इसके अलावा दोस्तों आपसे ज्ञान संगठन की विधि, विश्व और भारत का सामान्य ज्ञान, पुस्तकालय वर्गीकरण का सामान्य सिद्धांत से संबंधित क्वेश्चन आएंगे, वर्गीकरण के मानक सिद्धांत और उनके अनुप्रयोग से संबंधित क्वेश्चन आएंगे, पुस्तकालय वर्गीकरण की प्रजातियां, वर्गीकरण की मानक योजनाएं और वहां की सुविधाएं, सीसी और EDC, UDC से संबंधित आपके क्वेश्चन आएंगे। इसके अलावा संकेतन, आवश्यकता, कार्य विशेषता, पुस्तकालय वर्गीकरण, योजनाओं का डिजाइन और विकास से संबंधित आपके क्वेश्चन आएंगे। मानक उपखंड सूचकांक से संबंधित क्वेश्चन आएंगे। पुस्तकालय वर्गीकरण में रुझान से संबंधित क्वेश्चन इसमें आने वाले हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन, ये देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन, एजुकेशनल साइकोलॉजी और प्रिंसिपल ऑफ सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन से संबंधित आपके क्वेश्चन आएंगे, यानी कि विषय वर्ग वर्गीकरण, शैक्षिक मनोविज्ञान और विषय वर्गीकरण के सिद्धांत, सिद्धांत से संबंधित आपके इसमें क्वेश्चन रहने वाले हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स बात करते हैं जो Librarian ग्रेड 3rd है, इसकी एग्जाम डेट क्या है, तो दोस्तों ग्यारह सितंबर, ग्यारह सितंबर 2022 को इसका एग्ज़ाम होगा। और अगर आपको सभी एग्ज़ाम्स की एग्ज़ाम डेट के बारे में जानना है तो डिस्क्रिप्शन में हमने वीडियो की लिंक लगा दी है, वहां पर RSMSSB द्वारा जारी किया गया नया कैलेंडर की लिंक हमने लगा दी है, तो आप वहां पर जाकर डिटेल में सभी एग्ज़ाम की एग्ज़ाम डेट देख सकते हैं। और अगर आपको Librarian ग्रेड 3rd की डिटेल में जानकारी चाहिए तो दोस्तों आप डिस्क्रिप्शन के लिंक में जाकर उसका वीडियो भी डिटेल में देख सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में ही बेल आइकन है उसे प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि भर्तियों से रिलेटेड सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।